नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। जहांगीरपुरी में चला शाह का बुलडोजर, दो घंटे की कार्रवाई में हिंसा के आरोपियों की अवैध संपत्ति ध्वस्त। जहांगीरपुरी हिंसा मामले में गृह मंत्रालय सख्त एनएसए लगाते हुए जांच के लिए बंगाल भेजी क्राइम ब्रांच की टीम। Arvind Kejriwal के खिलाफ बयानबाजी करने वालों पर कार्रवाई, kumar vishwas और Alka Lamba के घर पहुंची Punjab Police. बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा मामले में ममता बनर्जी को झटका, सीबीआई ने पेश की अपनी चौथी रिपोर्ट, Calcutta High Court ने लिए ताबड़तोड़ एक्शन। मुश्किल में फंसे इमरान खान, 31 करोड़ रुपए की हेराफेरी का लगा आरोप, सत्ताधारी पार्टी ने इमरान को बताया चोर। आज की सबसे पहली खबर जहांगीरपुरी में चले शाह के बुलडोजर पर। जहांगीरपुरी हिंसा के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की सख्ती का असर देखने लगा है। आज जहांगीरपुरी इलाके में बुलडोजर अभियान चलाया गया, जिसमें हिंसा के आरोपियों की अवैध संपत्ति पर जमकर बुलडोजर चलाया गया। सब कुछ ध्वस्त कर दिया गया और ये कार्रवाई लगभग दो घंटे तक चली, जिसके बाद Supreme Court ने बुलडोजर पर रोक लगा दी, लेकिन आदेश की कॉपी मिलने तक बुलडोजर दौड़ता रहा। अब पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है और ड्रोन से निगरानी की जा रही है। डॉक्टर साहब, दिल्ली में शाह का बुलडोजर चल गया, आरोपियों को कोई सबक मिला होगा?
बिल्कुल सबक मिलेगा और मिलना भी चाहिए। और ये जो बुलडोज़र से जो त्वरित इलाज किया जा रहा है, जो योगी आदित्यनाथ का एक मॉडल के रूप में सामने आया है कि शांति स्थापित करनी हो, बुलडोज़र चलाओ, सब लोग बिल्कुल कायदे कानून को फॉलो करेंगे।
जी। जी।
देश भर में रामनवमी और हनुमान जयंती के वक्त बवाल मचा
हम्म।
और पूरा यूपी शांत रहा, बहस तक नहीं हुई।
जी।
वो असर था बुलडोज़र का। अब दिल्ली में बुलडोज़र चला है तो लोगों के पेट में दर्द शुरू हो गया। दर्द यूं शुरू हो गया कि भाई इन लोगों ने तो बांग्लादेशियों और रोहिंग्याज को दिल्ली में बसाया है वोट बैंक के लिए, कि आप कुछ भी कर लो, लेकिन इनके पास हर उस जगह पे स्ट्रेटजिक तरीके से आपने मुसलमानों को बसाया है।
जी। जी।
तो उनका, उनकी सुरक्षा करनी तो ज़रूरी है। तो बुलडोजर जैसे ही चलना शुरू हुआ, पहुंच गए वही टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग सब Supreme Court.
जी।
और Supreme Court भी हड़बड़ा गई। उन्होंने कहा कि भाई अब स्टे लगा दो, कल सुनवाई करेंगे, कल बातचीत चलेगी। छाती पीटा जा रहा है। वृंदा करात पहुंच गई। वृंदा करात का क्या लेना देना, तुमने बसाया है, कम्युनिस्ट पार्टी का है क्या दिल्ली के अंदर में कोई कार्यकर्ता है? नहीं। केजरीवाल के समर्थन में आ गए।
जी।
और केजरीवाल की दुष्टता देखिए, ये लोग कह रहे हैं कि देश के गृह मंत्री के घर पे ही बुलडोजर चला दो। ये लोग कह रहे हैं कि मैं बीजेपी के हेडक्वार्टर के ऊपर बुलडोजर चला दो। अजीब स्थिति है। आम आदमी पार्टी के ऑफिस के ऊपर बुलडोजर चल जाए तो ये तमाशा कर रहे हैं। उल्टा चोर कोतवाल को डांटना कि बीजेपी रोहिंग्याज और बांग्लादेशियों को बसा रही है।
जी।
2020 में ये जो शाहीन बाग है, शाहीन बाग के ठीक पास ही यूपी का बॉर्डर शुरू हो जाता है।
जी।
वहां पे रोहिंग्याज और बांग्लादेशी की खबर मिली योगी आदित्यनाथ को, बस चल पड़ा बुलडोजर, उठा के ले जाया जा रहा था।
जी।
तो यही आम आदमी पार्टी का जो वहां पे विधायक है अमानतुल्लाह द हिस्ट्री सीटर, उसने इन लोगों को दिल्ली में बसवाया। और आज आम आदमी पार्टी की तरफ से सवाल पूछा जा रहा है। खैर, राजनीति अपनी जगह पे है, लेकिन इस तरह की कार्रवाई से दंगा फैलाने वालों का जो साहस है उसको झटका मिलता है। ये ईंटें नहीं गिरती बुलडोजर से, दंगाइयों की हिम्मत पस्त होती है।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ दिल्ली में शाह का बुलडोजर दौड़ रहा है तो वहीं शासन प्रशासन इस केस को सुलझाने में जुटे हुए हैं और हिंसा के आरोपियों की कुंडली को खंगालने के लिए दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच की टीम बंगाल पहुंच गई है। गृह मंत्रालय ने आरोपियों पर शिकंजा कसते हुए अंसार, सलीम, सोनू शेख, दिलशाद और अहीद के खिलाफ नेशनल सिक्योरिटी एक्ट यानी कि एनएसए लगा दिया है। इसीलिए दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच के तीन अधिकारी पश्चिम बंगाल पहुंचे हैं। जानकारी के मुताबिक क्राइम ब्रांच की टीम सोनू उर्फ यूनिस के ठिकानों पर भी जाएगी। डॉक्टर साहब, दिल्ली के बाद बंगाल तक जांच होगी, बंगाल से इस केस का क्या कनेक्शन है?
बिल्कुल वही कनेक्शन है जिसे आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी छुपाना चाह रही है। बंगाल और बंगाल में मालदा, दिनाजपुर, मुर्शिदाबाद, ये जो बांग्लादेश से जुड़ा हुआ, उससे सटा हुआ इलाका है, ये मेन जगह, ये धंधा है इन लोगों का। हिंदुस्तान में जो सेकुलर इंडस्ट्री है उसका एक बहुत बड़ा धंधा है बांग्लादेशियों को हिंदुस्तान में घुसाने का, उनका राशन कार्ड बनवाने का, उनका आधार कार्ड बनवाने का, उनको बाकायदा सारी सुविधाएं मुहैया कराने का। और हर व्यक्ति के ऊपर ये लोग पैसा लेते हैं।
अब ये जो जहांगीरपुरी में ये जो मोटे मोटे चेन लगाने वाला गोल्डन ये जो नाटक जो पुष्पा बन रहा था, मैं आपको बता दूं पुष्पा की स्थिति खराब है, शरीर में बहुत चोटें आई हैं उसको, पता नहीं कहीं गिर गया होगा, लेकिन वो चल नहीं पा रहा है ठीक से, ऐसी जानकारी मिली है। तो वो पुष्पा वो भी बंगाल का, ये सारे लोग बंगाल से, क्या धंधा है इनका? पहले दिन हमने कहा था कि ये जो इलाका है ये child trafficking, human trafficking, prostitution, drugs, fake currency, ये सब के सब जितने भी इलीगल काम होते हैं ये बंगाल और देश के अलग-अलग जगहों में जो बांग्लादेशियों का जो पॉकेट बना हुआ है, जिसे कांग्रेस पार्टी, लेफ्ट, केजरीवाल और तमाम सेकुलर पार्टी के लोग ये तमाशा करते हैं, यही इसका कनेक्शन है। और यकीन मानिए ये एनएसए इसलिए लगाया गया है क्योंकि इसके जुर्म जो अब इसकी जो कुंडली खुल रही है, तो ये लोग बहुत भयानक किस्म के शातिर अपराधियों में ऑलरेडी ये शामिल हैं, लेकिन इनको अब तक इसलिए इसको कह सकते हैं कि वरद हस्त मिला हुआ था आम आदमी पार्टी का। किस तरह से तस्वीरें आई हैं, हमें चाहिए स्वराज, मैं भी केजरीवाल, तो ये केजरीवाल के जो फोटोकॉपी सब हैं ये सब लंबे नपने वाले हैं, इनका तो टिकट कट चुका है।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ गृह मंत्रालय दिल्ली हिंसा मामले में कड़ा रुख अपना रहा है, तो वहीं दिल्ली के सीएम केजरीवाल अपने खिलाफ बोलने वाले लोगों पर कार्रवाई करने पर उतारू हो गए हैं। आज सुबह kumar vishwas के घर Punjab Police पहुंच गई, जिसकी जानकारी विश्वास ने ट्वीट करते हुए कहा कि एक समय मैंने ही पार्टी में शामिल कराए गए भगवंत मान को आगाह कर रहा हूं कि तुम दिल्ली में बैठे जिस आदमी को पंजाब के लोगों की दी हुई ताकत से खेलने दे रहे हो, वो एक दिन तुम्हें और पंजाब को भी धोखा देगा। तो वहीं कांग्रेस नेता Alka Lamba के घर भी Punjab Police के जवान पहुंच गए। डॉक्टर साहब, केजरीवाल Punjab Police का गलत इस्तेमाल अपनी पर्सनल लड़ाई के लिए कर रहे हैं।
बिल्कुल कर रहे हैं, इसमें कोई शक और सुबह की कोई बात ही नहीं है। ये व्यक्ति एक आत्मकामी व्यक्ति है, ही इज अ नार्सिसिस्ट। जो कोई इसके खिलाफ बोलता है उसके खिलाफ ये षड्यंत्र रचता है। अभी तक तो दिल्ली पुलिस इसके हाथ में नहीं थी, तो बहुत सारे लोग जेल के अंदर होते, शायद हम लोग भी प्रोग्राम नहीं कर पाते, जेल के अंदर भेज दिया होता। ये केजरीवाल, ये हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल इतना शातिर है कि इसको पावर मिलते ही ये बौरा जाता है, ये पागल हो जाता है। और इसलिए किन लोगों के खिलाफ इसने कार्रवाई की, पहले ऑलरेडी तीन लोगों के खिलाफ इसने कार्रवाई कर, कर चुका है। ये, ये तेजिंदर बग्गा, नवीन कुमार और एक प्रीति गांधी, ये तीन लोगों के खिलाफ इन्होंने ट्वीट पर, ट्विटर के ऊपर कुछ इनके खिलाफ कहा तो पुलिस भेज दिया गया। वेरी गुड। ये आज़ादी की आज़ादी, आज़ादी हमें चाहिए आज़ादी, ये केजरीवाल वही धंधे में रहता है।
फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन चाहिए इसको, लेकिन इसके खिलाफ कुछ बोल दो तो पुलिस भेज देगा। लेकिन ये दो केस, Alka Lamba और kumar vishwas, ये तो नमक हरामी है।
जी।
kumar vishwas की वजह से आज केजरीवाल यहां तक पहुंचा है। ये तो आप अपने सबसे करीबी दोस्त के ऊपर तुमने आज धावा बोल दिया। घर में आईना वगैरह है कि नहीं इन लोगों के पास, समझ में नहीं आता है। आदमी इतना भी गिर जाए, इतना गिर जाए कि जिसको आप, जिसके साथ आपने शुरुआत की, अगर kumar vishwas नहीं होते, केजरीवाल आज अदना सा व्यक्ति कहीं किसी झुग्गी झोपड़ी में अपना एनजीओ चला रहा होता। And this is a fact. और डिवाइन जस्टिस तो सबका होता है। बड़े बड़े सूरमा जमीन में धंस गए। ये धोखेबाज लोगों की का इलाज इसी जिंदगी में होता है, इसमें कोई किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। बड़े बड़े लोग देखिए महाराष्ट्र के अंदर में कहाँ जेल के अंदर में हैं। केजरीवाल अपनी बर्बादी की तरफ चल नहीं, दौड़ रहा है।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ केजरीवाल अपने पावर का मिसयूज कर रहे हैं तो वहीं बंगाल सरकार को Calcutta High Court से एक के बाद एक झटके मिल रहे हैं। चुनाव के बाद हिंसा में मारे गए अभिजीत सरकार की मां और भाई को Calcutta High Court ने मुआवजा देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही मुख्य न्यायाधीश ने बेघरों के मामलों में मानवाधिकार आयोग को नई कमेटी गठित करने का भी निर्देश दिया। तो वहीं सीबीआई ने चौथी स्टेटस रिपोर्ट दायर की है, जिसमें चुनाव के बाद हिंसा के मामले में 250 लोगों के खिलाफ चार्जशीट पेश की गई और 224 लोगों को गिरफ्तार किया गया। डॉक्टर साहब, हाईकोर्ट के आदेश के बाद ममता सरकार की हेकड़ी कम होगी या नहीं?
भाई ममता सरकार, ममता बनर्जी तो यही कह रही थी कुछ हुआ ही नहीं। वहां हजारों महिलाओं, हिंदू महिलाओं के साथ बलात्कार हो गया, ममता बनर्जी ने कहा कि कुछ नहीं हुआ, मेरे शपथ लेने तक कुछ नहीं हुआ, और शपथ लेने के बाद वहां तो कुछ हुआ ही नहीं, अमन शांति फैल गई।
जी।
क्यों? अब हाईकोर्ट एक एक का हिसाब ले रही है और सीबीआई ने 224 लोगों को गिरफ्तार किया है और इसमें माने सब के सब आप कह सकते हैं 90% से ज्यादा एक्टिव तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं।
जी।
ये गुंडई, ये बदमाशी, ये दंगई, ये जिहादियों के बल पे राजनीति करने वाली ममता बनर्जी, ये तो 2024 में प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रही है। लेकिन इसी केस से यू मार्क माय वर्ड कि ये सच्चाई जब दुनिया के सामने आएगी कि ममता बनर्जी ने जीत के बाद वहां क्या-क्या गुल खिलवाए हैं, तृणमूल कांग्रेस के गुंडों ने क्या-क्या किया है, पूरी दुनिया तृणमूल कांग्रेस के ऊपर घृणा करेगी।
जी डॉक्टर साहब, पाकिस्तान की नई सरकार इमरान खान को सत्ता से बेदखल करने के बाद भी चैन से नहीं जीने दे रही है। पहले इमरान खान पर 18 करोड़ का नेकलेस किसी जौहरी को बेच देने का आरोप लगा और अब सत्ताधारी पार्टी ने इमरान पर 31 करोड़ पाकिस्तानी रुपए की हेराफेरी करने का आरोप लगाया है। साथ ही सत्ताधारी पार्टी की प्रवक्ता ने तो इमरान खान को चोर करार दे दिया है, यानी कि इमरान खान कहीं के नहीं रहे, कुर्सी के साथ इज्जत भी चली गई। डॉक्टर साहब, इमरान खान के सारे काले चिट्ठे धीरे धीरे खुलते जा रहे हैं, जेल की हवा खाएंगे?
बिल्कुल उनका अब जेल, जेल जाना तय हो गया है, लेकिन उसमें बस एक दिक्कत आ रही है कि जिस तरीके से हिंदुस्तान में केजरीवाल के बहुत सारे समर्थक हैं जो मूर्खता में इसकी सच्चाई को नहीं जानते हुए भी उनके लिए लड़ते हैं सोशल मीडिया पे और हर जगह, उनको लगता है कोई हरिश्चंद्र का अवतार जो है पैदा ले लिया है। उसी तरह का नटवर लाल इमरान खान है, बिल्कुल सेम।
जी।
सत्ता गई है, इसने अपने कार्यकर्ताओं को उकसा दिया है। एक रिपोर्ट पाकिस्तान में बाहर आई है जो वहां के इंटेलिजेंस ने दिया है कि Pakistan is at the brink of civil war. Political parties के बीच इतना द्वेष, इतना सब कुछ हो चुका है कि वहां सिविल वॉर जैसी स्थिति पैदा हो गई और ये स्थिति पैदा इमरान खान ने कराई है। वो घूम घूम करके सारे गद्दार बताया जा रहा है आर्मी को वहां, विपक्ष को वहां,
जी।
तो उसको काउंटर बैलेंस करने के लिए क्या किया जाए, कैसे इसको जेल के अंदर डाला जाए? कहीं इमरान खान को जेल के अंदर इसलिए डाला जाएगा अगर वो जेल के अंदर गया, बस नफा नुकसान देखना है कि भाई लोग कितने बाहर आएंगे, लेकिन आर्मी सड़क पे आ जाएगी तो लोग अंदर घर के चले जाएंगे। मरना कौन चाहता है, वो भी इस तरह के फ्रॉड किस्म के लीडर्स के लिए। तो नया अभियान शुरू हुआ है कि ये चोर है, वो सारे आर्मी को, विपक्ष को गद्दार कह रहा है, तो इन लोगों ने अब इसे चोर कहना शुरू किया है ताकि उसकी जो लेजिटिमेसी है, कुछ लोग जो इसके समर्थन में खड़े हैं उनकी बुद्धि खुले।
जी।
लोग नाराज हैं, लेकिन कार्यकर्ता जिनको इसने घुट्टी पिला दी है, अब उसका क्या किया जाए। बहुत जल्दी ही आर्मी वहां पे क्रैकडाउन करेगी। इमरान खान का जेल जाना ऑलमोस्ट तय है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।